Hello doston, welcome to my channel plants for gardening में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मेरे सामने आप लोग देख सकते हो ये Coleus का plant है और ये दोनों ही Coleus हैं। मतलब Coleus में बहुत सारी वैरायटी आती है, बहुत सारे कलर आते हैं Coleus में। तो आज मैं इन दोनों के बारे में बात करूँगी। ये दोनों की केयर सेम है, इसीलिए मैंने रखा है ताकि आप लोग अलग-अलग ना समझो, क्योंकि ये भी Coleus है और ये भी Coleus है। ये वेरीगेटेड वाला है और ये सिंपल सा Coleus है, ऐसे एक ही इसमें भी वेरीगेशन होता है थोड़ा-थोड़ा, ये देखिए। तो आज मैं आप लोगों से इसी के बारे में बात करूंगी। आज मैं बताऊंगी इसकी केयर कैसे करना है मानसून में, क्योंकि मानसून में क्या होता है, बहुत ज़्यादा पानी बरसने के साथ-साथ कई plant ऐसे होते हैं जो मरने लगते हैं बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग से। तो आज मैं पूरी केयर इसकी बताऊंगी, इसलिए आप लोग ज़रूर देखिएगा। और जिनके पास ये plant नहीं है वो भी मैं तरीका बताऊंगी। बहुत इजी टू ग्रो plant है, आप बहुत आसानी से इसको तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों Coleus plant जो होता है वो समर सीज़न का होता है। सबसे पहली बात है कि जो है समर सीज़न में ही इसकी आप लोगों ने ग्रोथ देखा होगा। नर्सरी में ये plant बहुत आसानी से मिल जाते हैं और बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं होते हैं। मेरी तरफ तो ये ट्वेंटी रुपीज़ का या फिफ्टी रुपीज़ का मिल जाता है। और जब ये लाई थी मैं, ये तो मैंने कटिंग से तैयार किया है, ये वाला plant मैं ट्वेंटी रुपीज़ की लाई थी, तो काफ़ी मतलब सस्ता मिल गया था। और इसकी ग्रोथ आपने देखा होगा, समर सीज़न में ही इसकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा होती है और इतना ज़्यादा ये ग्रोथ करता है क्योंकि जो है ये बहुत इजी टू ग्रो plant है। बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती, बस कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले करना क्या है, आपके पास अगर plant नहीं है तो आप नर्सरी से ला सकते हो। पहला तरीका तो ये है, इस तरह से आप नर्सरी से ट्वेंटी रुपीज़ या फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है, आप आसानी से ला के उसको लगा सकते हो। इसको लगाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। लगाने का तरीका ये है कि आप लोग इसको ले आइए, पहले दो चार दिन इसको छोड़ दीजिए, जैसे जैसे मतलब हो वैसे ही छोड़ दीजिए इसको। और बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना आपको, नर्सरी से ला के plant रख देना है किनारे, वो रखा रहेगा। कभी-कभी पानी दे देना है, मतलब मान के चलिए कि चार से पाँच दिन तक तो उसको लगाना नहीं है आपको। मैं हमेशा बताती हूँ कि जो नर्सरी से plant आप लोग लाते हो तुरंत रिपोर्टिंग उसकी मत किया करिए, मतलब दो चार दिन का उसको रेस्ट दे दिया करिए ताकि वो नर्सरी का जो मॉस्फियर होता है वही इनको आ, मतलब अच्छी ग्रोथ करता है। लेकिन घर में जब ये लाते हैं हम लोग तो थोड़ा सा शौक में होता है क्योंकि जगह बदल जाती है। तो इसलिए चार दिन का गैप या पाँच दिन का गैप इनको छोड़ दीजिए ऐसे ही। उसके बाद इसको लगाने के लिए सबसे पहले आपको मिट्टी तैयार करना है। तो मिट्टी बहुत ज़्यादा ही वेल ड्रेन बनानी है आपको। मिट्टी एकदम बुरबुरी बनानी है। मिट्टी मिट्टी जो है अगर बुरबुरी होगी, वेल ड्रेन होगी तो ये इसकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रोथ करती है, बहुत ज़्यादा मिट्टी में फैलती हैं। तो आपको इतना ध्यान रख, रखना है कि मिट्टी इसकी बुरबुरी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा सख्त मिट्टी नहीं होनी चाहिए। और जो आजकल काली मिट्टी आती, लाल मिट्टी, वो तो बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करना है इस वाले प्लांट में, क्योंकि वो मिट्टी थोड़ा सख्त होती है, पानी होल्ड करती है। इसीलिए आपको वो मिट्टी नहीं लेकर आपको जो मैं बता रही हूँ वो मिट्टी लेना। पहले एक भाग आप अपने गार्डन की सॉइल ले लीजिए, उसमें दो भाग आप बालू मिट्टी मिलाइए, एक भाग उसमें गोबर की खाद मिलाइए और कम से कम एक से डेढ़ भाग, वन यानी हाफ मतलब आपको लेना है राइस खस। तो आपको इतनी चीज़ें लेनी है और मिला के मिट्टी को तैयार कर देना है। मिट्टी को तैयार करते समय आपको थोड़ा सा उसमें क्या डालना है, हल्का सा डीएपी आप डाल सकते हो और उसमें डाल सकते हो अरे वो अरे फंगीसाइड फंगीसाइड आप डाल दीजिए, नीम खली है वो थोड़ा सा डाल दीजिए, जि, जितना बड़ा प्लांट हो उसके हिसाब से आप मिट्टी तैयार करिए। तो फंग नीम खली आप डाल सकते हो, थोड़ा सा सरसों खली भी डाल दीजिए। इतनी सा इतनी चीज़ों को आप मिला के इसके लिए मिट्टी अच्छी सी तैयार कीजिए, क्योंकि ये लीव्स लविंग प्लांट है, कोई फ्लावरिंग नहीं खिलता है, ये सिर्फ पत्तियों की खूबसूरती की वजह से इसको लोग लगाते हैं। अब ये वाला प्लांट मैं इसकी सुंदरता की वजह से लाई थी, इसका जो कलर है, इसका जो मतलब एक लुक है, आप देख सकते हो, बहुत ही प्यारा प्लांट लगता है। और ये भी लीव्स लविंग प्लांट है। दो Coleus वाली जो भी वैरायटी होती है सब लीव लीव्स लविंग प्लांट होते हैं। तो जो पत्तियों वाले प्लांट होते हैं उनको ज़्यादातर नाइट्रोजन ज़्यादा दी जाती है, इसीलिए मैंने बताया आपको गोबर की खाद आपको देना है। एक भाग दे दीजिए, फिर बीच में आप जो है एक दो महीने का गैप करके फिर से इसको दे दीजिए। तो इस तरह से आप इसको लगा सकते हो। ऐसी मिट्टी वेल ड्रेन होती है और इसमें पानी नहीं रुकेगा। हल्का सा मॉइस्चर हो, बहुत ज़्यादा सनलाइट में ये रखा भी नहीं जाता है, हल्का सा नीचे मॉइस्चर की इसकी मिट्टी में होगा तो बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा, बहुत अच्छा इसका जो है रूट्स डेवलप होंगी तो ये प्लांट भी मेरा हेल्दी होगा। तो मिट्टी आपको ऐसे तैयार करना है। अब बात करती हूँ इसके जो सनलाइट की, मैंने कहा ना अभी कि फुल सनलाइट में ये रखा भी नहीं जाता, Coleus की कोई भी वैरायटी हो फुल सनलाइट में नहीं रखा जाता है।
जहाँ पे ब्राइट लाइट आती हो या सनलाइट की रोशनी आती हो, वहाँ पे आप इसको रखिए और थोड़ा सा शेडी एरिया में रखिए। सिर्फ इसको रोशनी पड़े, या अगर धूप पड़ती है तो सुबह मॉर्निंग की जो हल्की सनलाइट होती है वो पड़ जाए और शाम की सनलाइट पड़ जाए, उतनी ही सनलाइट इसके लिए बहुत काफ़ी है। जो दिन वाली धूप होती है, दिन वाली धूप थोड़ा सा नुकसान करती है। क्या नुकसान करती है? पहली चीज़ तो इनकी पत्तियों का कलर उड़ जाता है, पत्तियों में कलर अच्छा नहीं आता है। दूसरी चीज़, इनकी पत्तियां सूखी हो जाती हैं, जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से। ये थोड़ा सा सनलाइट में आ गया है तो ये देखिए इस तरह से पत्तियां सूखी हो जाती हैं, ब्राउन हो जाती, मतलब बर्न हो जाती हैं। तो ये प्रॉब्लम होती है। ऊपर से ये इसकी मिट्टी बहुत ड्राई होती है, इसलिए फुल सनलाइट में आप लोग इसको ना रखिए। जितना भी ब्राइट लाइट में इसको रखेंगे, ये वाली वैरायटी हो या ये वाली, उतना ही ज़्यादा इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपने फुल सनलाइट में रख दिया, आप छोटा सा प्लांट लगा के फुल सनलाइट में रख दीजिए और एक शेडी एरिया में रखिए, आपको पंद्रह दिन के अंदर अंतर नज़र आ जाएगा। दो चार ही दिन में नज़र आ जाएगा, पंद्रह दिन की तो बात बहुत दूर की है, दो चार दिन में नज़र आ जाएगा। तो फुल सनलाइट में इसको आपको नहीं रखना है, आपको इसको रखना है शेडी एरिया में, जहाँ पे रोशनी तेज़ आती हो और जहाँ पे सुबह मॉर्निंग की सनलाइट पड़ती हो, शाम की हल्की सनलाइट आती हो, तो ऐसी जगह आपको रखना है। और उसमें फिर देखिए इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी होती है। अब मैं बात करती हूँ इसके लिए जो गमला लिया जाता है वो कैसा। मैंने हमेशा दोस्तों बताया है कि गमला जो है आप लोग अधिकतर, ज़्यादातर आप लोग मिट्टी का ही लिया करिए, क्योंकि प्लास्टिक के गमले में हम लगाने की सलाह इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि अधिकतर प्लांट जो है प्लास्टिक के गमले में गर्मियों में मर जाते हैं। क्यों मर जाते हैं उसका रीज़न भी मैं आप लोगों को बताती हूँ। क्योंकि प्लास्टिक का गमला हीट बहुत करता है और जब मई जून की गर्मी पड़ती है तो उसमें जो रूट्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा हीट होती हैं और ज़्यादा हीटनेस की वजह से गमला तो प्लास्टिक का होता है वो भी हीट करता है, प्लस ऊपर मई जून की गर्मी ऊपर भी, ऊपर से भी हीट नीचे जाती है, तो रूट्स क्या होती है वो गलने लगती हैं, मरने लगती हैं ज़्यादा गर्मी से। तो हमें मिट्टी का गमला लेना है। मिट्टी के गमले में रूट्स जो होती हैं वो अच्छे से फैलती हैं, उसके अंदर एयर सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है। दूसरी बात, रूट्स जो है वो ठंडी होती हैं और तब वो ग्रोथ अच्छी करती हैं। तो आपको मिट्टी का गमला ही लेना है। कितना बड़ा लेना है वो आप अपने प्लांट के हिसाब से लीजिए, जितना छोटा हो तो छोटा लीजिए, बड़ा हो तो बड़ा लीजिए। आप जिस हिसाब से प्लांट हो उस हिसाब से आप गमला ले सकते हो।
अब बात करती हूँ पानी कैसे देना इसमें। आपको पानी इस तरह देना है, जब आप जैसे आजकल तो मानसून चल रहा लेकिन हमारे लखनऊ में बारिश नहीं हो रही है, बहुत दिन से बारिश नहीं मतलब दो तीन हफ़्ते हो गए, मान के चलिए एक महीने, एक महीना पूरा हो गया है, बारिश यहाँ नहीं हुई है। और बारिश जब नहीं होती है तो प्लांट उसी कंडीशन में आ जाते हैं जैसे पहले होते हैं, बारिश के पहले होते हैं। अब हमारे गार्डन में पेड़ों की कंडीशन वैसे ही है, लेकिन इस समय मुझे केयर करना पड़ रहा है, पानी बराबर देना पड़ रहा है, उनकी केयर करना पड़ रहा है तो ये चीज़ें तो होती ही रहती हैं। कभी बारिश होगी, कभी नहीं होगी। तो पानी आपको एक दिन छोड़ एक दिन देना है। जैसे आज पानी दे दिया, कल मत दीजिए, परसों फिर से शाम को दीजिए। और पानी आपको शाम को ही देना है। शाम को पानी देने से रात भर प्लांट हमारा रेस्ट करता है, अच्छी ग्रोथ करता है और ठंडे में रहता है। इसलिए हमेशा पानी शाम को ही डाला करिए। आपको एक दिन गैप करके पानी देना है। आप शाम सुबह अगर इसमें पानी डालेंगे तो ये प्लांट मतलब हंड्रेड परसेंट मर जाएगा ओवर वाटरिंग से। जब ओवर वाटरिंग ज़्यादा होने लगती है तो इसकी पत्तियाँ गिरने लगती हैं, टहनी टहनी बचेंगी, पत्तियाँ पीली होंगी और गिर जाएँगी। तो इसलिए एक दिन छोड़ के एक दिन पानी आपको देना है। और अब बात करती हूँ इसमें खाद कौन सी देना है। जैसा कि मैंने बताया कि इसको नाइट्रोजन ज़्यादा पसंद होती है, तो लिप्स लविंग प्लांट है और जो भी पत्तियों वाले प्लांट होते हैं जिनकी पत्तियों की वजह से लगाया जाता है उनको नाइट्रोजन ज़्यादा दी जाती है। तो मैं अपने प्लांट में डीएपी दे देती हूँ और गोबर की खाद देती हूँ। कभी क्या होता है किचन वेस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र जो होता है वो थोड़ा सा दे देती हूँ पंद्रह बीस दिन पे। अभी मैंने जैसे पहले बताया था, वरना जो है मैं ज़्यादातर जो है गोबर की खाद ही देती हूँ। पत्तियों वाले जो प्लांट होते हैं मुझे इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगता है और आप लोग भी मेरे प्लांट को देख सकते हो। मैं इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र, कोई भी खाद ज़्यादा नहीं देती हूँ, सिर्फ गोबर की खाद देती हूँ। चाहे आप उसको लिक्विड फॉर्म में दीजिए और चाहे उसे डायरेक्ट अप्लाई करिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस इसको नाइट्रोजन अच्छी सी मिलनी चाहिए, तो ये आप डाल सकते हो। बाकी आप जो है इसको केमिकल वाली खाद तो मैं ज़्यादा कहूँगी नहीं कि देने के लिए, क्योंकि जो है नाइट्रोजन इसमें जब ज़्यादा डालोगे, अच्छी डालोगे, तब इसमें पत्तियाँ भी अच्छी निकलेंगी, उनका कलर भी अच्छा आ जाएगा, तो प्लांट जो है हमारा देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो इस बात को आप ध्यान रखिए कि जो भी प्लांट पत्तियों वाले होते हैं नाइट्रोजन उनको ज़्यादा चाहिए होता है। तो ये हो गई खाद की बात। अब मैं बताती हूँ कि इसको घना कैसे बना सकते हैं। अगर आपका प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है, बढ़ नहीं रहा है, घना नहीं है, एक ही टहनी लगी हुई है, तो उसको पहले भी मैंने बताया है कि जो है उसको थोड़ा थोड़ा सा हार्ड सॉफ्ट प्रूनिंग कर दीजिए। सीजन में आप भी कर सकते हो, बारिश के पहले भी कर सकते थे। तो थोड़ी थोड़ी सी ऊपर से प्रूनिंग कर दीजिए, तब जो देखिए उसकी ग्रोथ हो जाएगी, अच्छी ग्रोथ होगी, घना बनेगा। जितनी आप प्रूनिंग करोगे, सॉफ्ट प्रूनिंग, उतनी ही ज़्यादा आपका प्लांट ग्रोथ करेगा। आप एक टहनी काटोगे, वहाँ से दो ब्रांचें निकलेंगी। तो मैंने इसकी अभी प्रूनिंग नहीं किया है, जैसा है वैसा ही है, बारिश के बाद भी है। मैंने इसकी प्रूनिंग इसलिए नहीं किया क्योंकि ये बारिश के पहले बहुत छोटा था और लमसम एक महीने बारिश हुई और ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर गया। और छोटे से देखिए प्लास्टिक के गमले में लगे हुए दोनों, और आप लोग घना देखिए कितना ज़्यादा है। तो अगर आपका प्लांट बढ़ नहीं रहा है, ग्रोथ नहीं कर रहा है, घना नहीं है, तो सबसे पहले खाद में आप डीएपी डाल दीजिए उसके बढ़ने की ग्रोथ को लेकर। और दूसरा काम, वो घना नहीं है तो उसकी प्रूनिंग कर दीजिए, सॉफ्ट प्रूनिंग करिए, मतलब दो दो देखिए एक एक इंच यहाँ से ऐसे काट दीजिए अगर ग्रोथ नहीं कर रहा। ऊपर से टहनियाँ हल्की हल्की सी काट दीजिए और कुछ ही दिनों में देखेंगे कि ग्रोथ उसकी अच्छी होने लगती है। तो प्रूनिंग करके भी प्लांट को घना बना सकते हो। और इस तरह से अपने प्लांट को हल्का हल्का काटते रहेंगे हमेशा, हर मतलब महीने में काट दीजिए, तब देखिए इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। और इसमें एक फ्लावर मतलब कभी कुछ दिनों में देखेंगे फ्लावरिंग भी छोटे छोटे इस तरह से इसके बीजे भी निकलते हैं और ये बीज से भी बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो अब कटिंग की बात करती हूँ, कटिंग से भी बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। इस सीज़न में मैंने अभी इसकी कटिंग नहीं लगाई है, लेकिन मैं बहुत जल्दी इसकी कटिंग लगाऊंगी और आप लोगों को दिखाऊंगी। कटिंग लगाने का तरीका दोस्तों, एक टहनी काटिए तीन इंच की और नीचे की सारी पत्तियां हटा के उसको मिट्टी में दबा दीजिए। बस इतना याद रखना, आपको पानी कम देना है, वेल ड्रेन मिट्टी बनानी है, मोटी सी टहनी आपको लेना है। इसकी कटिंग का वीडियो मैं बहुत जल्दी बनाऊंगी दोस्तों, तब आप लोग देखेंगे, तब आप लोग जानेंगे कि हाँ Coleus की भी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। और मुझे तो बड़ा मज़ा आता है कटिंग से प्लांट को तैयार करना, तो मैं इसकी ज़रूर बताऊंगी, अभी दो चार दिन में वीडियो ज़रूर आप तक पहुंचेगा। तो जैसे ये टहनी है और हमें काटनी है, इसको काट के दो चार घंटे के लिए आप इसको पानी में छोड़ दीजिए, उसके बाद में इसको लगाइए। वेल ड्रेन मिट्टी बनानी है, पॉट आपको छोटा ही लेना है, बहुत बड़ा पॉट नहीं लेना, चाहे ये वाला हो चाहे ये वाला हो, दोनों का सेम ही है। आप मोटी सी कटिंग लीजिए, पतली भी कटिंग लग जाती है, पतली भी मैं लगा के आप लोगों को दिखाऊंगी, मोटी और पतली दोनों। तो कटिंग से बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है दोस्तों। तो इस तरह से आप कटिंग भी लगा सकते हो। जैसे ये देखिए ये टहनी है, इतनी सी काट लीजिए और मिट्टी में इतना दबा दीजिए। जो स्प्राउट इसका है पत्ती वाला है, ये पत्तियां हटा के इतना एक इंच कम से कम मिट्टी में दबा दीजिए, बस तुरंत लग जाएगी। तो इस तरह आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हो प्लांट को। दूसरी बात यह है, इसमें बीज भी निकलते हैं, छोटे-छोटे से बीज निकलते हैं। ये बीज से भी बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं। इस तरह की फ्लावरिंग होती है, उसी में छोटे-छोटे सरसों के दाने जैसे बीज निकलते हैं, तो बीज से भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हो। तो इस तरह से एक प्लांट से दो प्लांट भी कर सकते हो। और मैं आगे आपको कटिंग का वीडियो भी बना के दिखाऊंगी। तो आज का वीडियो मैं यहीं रोकती हूँ। कैसा लगा मेरा वीडियो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए।
अगर अच्छा लगा हो थोड़ा सा भी तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे वो लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों आप, आप अपना आप अपना ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड, बाय।